वेल्कम बैक टू माई चानल वेल्कम बैक टू अनदर वीडियो आज हम बनाने जा रहे हैं इजिप्तियन डिश जो की बहुत ही यम्मी बनने वाली है बहुत ही डिलिशियस तो चलिए इंग्रीडेंस चेक कर लेते हैं कीव दूजच जलिए नई नहीं लागे घरीचेक कर लेते हैं अर वीडियो में आगे बढ़ते हैं इसको हम नभी आप के लिए याप सब्सक्राट कर लेनाना है निकालने के बाद इसमें पेश्ट रेडिक कर रहे हो लगाऊंगे अगर आपके पास है तो लगाई है नहीं तो रूम टेंप्रेचर का दूट डाले नहीं तो यह बिल्कुल ठीक नहीं होगा और इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही खराब होगी इसको हमने देर तक मिक्स करना है जब तक इसके लंब्स पूरे डिजॉल्व ना हो जाए तो यह हमने मिक्स कर लेना है पूरा और मिक्स करके पाव को बीच से कट लगा देना है बीच से कट लगाने के बाद हमने पाव पे इसको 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 बीच से कट लगा दिया मैंने और इस पे बीच से आधा आधा पेस्ट दो से तीन चम्मत लगा दीजिए अगर आपके पास प्रसेस कीजें नहीं हैं इस प्रोसेस के लिए जोखे बात नहीं बिलकुल ओप्छनल अबने सबकते लग करें की यह टop सब्सेट करकें दोनवे पाओ को करने के बाद काट लेना है। तो इसी तरीके से मैने काटा है एक में 12 पीस हुए है जए हुए रिवत कट लगाए है तो आपके पास कोई डिश नहीं है तो आप इसी तरीके से में पूरा निकाल लूँगे निकालने के बाद हमने सेम पैन को थोड़ा साफ करके रख देना है ताकि यह जले नहीं जो इसमें पार्ट्स हैं और हमने थोड़ा सा बिल्कुल एक पिंच फिर से बटर डाल आप देन है और इसमें थोड़ी सी चार से पांच छोटी इलाइची डाली है अगर आपके पास इलाइची पाउडर है तो आप इस प्रोसेस को स्किप करके दूद में डारेक्टल इलाइची पाउडर डाल दीजिए यहां पर मैंने आधा लीटर दूद को यूज किया आप दूद की अगर आप जादा ले रहे हैं तो एक लीटर दूद भी ले सकते हैं तो यहां पर मैंने थोड़ा थोड़ा करके डालाया दूद क्योंकि वह अचानक से उसमें बॉइलिंग प्रेस सुरू होने लगता है तो यह पूरा आधा लीटर दूद है मेरा अब हमने इसको डाल देन हैं और गैस को हाई कर देना है कि मैंने दूद डालते टाइम गैस को स्लो किया था क्योंकि हाथ में भाप लगने कर रहता है थोड़ा तो इसकी वज़े से स्लो कर दिया तो अब हम इसमें डालेंगे शुगर यहां पर मैं 6 टेबल स्पून शुगर डाल रही हूं अगर आप अगर आपके पास कॉन फ्लॉर नहीं है तो आप कश्टेट पाउडर कभी यूज कर सकते हैं वैसे इजिप्ट वाले आप पर केस नहीं करेंगे कश्टेट पाउडर में कॉन फ्लॉर भी रहता है अच्छी खासी क्वेंटिटी में तो देखिए मैं कॉन फ्लॉर ले ले रही हूं यहां पर उसमें डाल देंगे 2-3 टेबल स्पून पानी ठंडा पानी डालना है विल्कुल नॉर्मल नहीं तो यह बिल्कुल लम्स बन जा अच्छा सब गोल रेडी हो जाए और इसको लगतार चलाते हुए गोल रेडी कर लेना हमने ताकि यह बिल्कुल फाइनली इसमें जो लम्स है वो गुठलियां वो खतम हो जाए ताकि गरम दूद में जाने के बाद इसका रेक्शन बहुत ही खराब हो जाता है तो देखिए पूरा हमने घोल लिया अच्छे से अब हम इसको ऐसी डालते रहेंगे थोड़ा थोड़ा डालते रहेंगे और लगतार चलाते रहेंगे दूद में तो यह बिल्कुल गुठलियों के जैसा हो जाएगा पूरा तो अब मैं डाल रही हूं यहां पर इसको डालने के बाद हमन में चलाने में प्रॉब्लम नहीं होगी यह देखे इस तरीके से लगतार चलाते हूं हमने इसको बॉइल आने तक पकाना है अगर आपको ब्रेड और डेरी मिलकर डिजर्ट चाहिए तो मैं आई बटन में दे दूँगी रेसीपी वह भी जाकर चेक आउट कीजेगा वह भी आप ड्राइफ रूट की क्वेंटिटी और क्याटेग्री अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं आप जो ड्राइफ रूट दिल करें वह डालने वह बस गरीम डालेगा क्योंकि उससे बहुत ही ज्यादा मूं में फस्ती है तो आप मैं यहां पर डाल दूगी किस्मीश मैं थ करें भूल र平त प्रेंशना करना इसे तरह करदें को अच्छा लिए हो ऑछनल म्सक्वीर इंद लिए वाइसा पर्टी इसे तरीके करें यहां दिभ कर दे सकते करेंटों हाव करणा दमे पेश यहां पर दूगी यह तक स्टरीके से और लगातार इसको चलनाना है मैं नीचे तो जब यह एब्सॉब कर लेगा तो बहुत ही यमी सा टेस्ट आता है तो देखिए मैं पूरे पे पोर कर दे रही हूं इसी तरीके से और पोर करने के बाद हमने एक इसको चम्मस लेके इसको दबा देना है ताकि अच्छे से उसी में डूब जाए यह देखिए इस तरीके से मैं डाल दे रही हूं चारो तरफ से पूरा जो है बैटर हमने पूरा डाल दिया इसमें अब एक चम्मस से यह इसको दबा दूंगी जो कॉर्णर पर है उसको ताकि यह इसमें अच्छे से एब्सॉब हो जाए नहीं तो साइडों से लगे रहते हैं उसमें सूखा पन रहता है यह देखिए पूरा हमारा एडी है अब मैं ड्राइफ रूट की गशार दूंगी इसमें यह देखिए इस तरीके से थोड़े थोड़े द्राइफ रूट डाल दीजिए अगर आप चाहें तो ड्राइफ रूट साथ में ही डॉली पूरे कोई दिक्कत नहीं है तो इस तर अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसको फ्रीजर में रख सकते हैं लेकिन रखने से पहले क्लिंग रहा है जरूर लगा लिजे नहीं तो इसमें लाने लगती है इसकी तो देखिए पूरा चिल हो चुका है और आप हम चलते हैं इसको सरु करते हैं एक बार थोड़ा आप लोगों को टेस्ट करके बताती हूं कि कैसा बना है यह देखिए मैं कट करें देखिए बिल्कुल सॉफ्ट सा पाव है बिल्कुल यह बहुत ही अमेजिंग बना है एक बार ट्राइज जरूर कीजिए गा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसीपी के स आप तब तक के लिए आला हाफिज दूए के दर्खास